Now come to next variety, actually इसमें questions के data को थोड़ा सा घूमा कर आपको represent किया गया है, उसमें क्या होता है, हमारे पास जो MTU है, वो हम लोग किस packet को fragment करते हैं, एक डेटाग्राम को, वो डेटाग्राम किसका है, network layer का, network layer के पास जो डेटा है, वो किसे आया है, application layer से, वाया TCP layer through, got the point, now, अब सुनना, transport layer के through, अब अगर आपको एसा question दिया जाए, कि message size is 400 bytes, और यह से message की बात की गई है, मतलब application layer का डेटा है, TCP adder 40 byte है, तो वो डेटा जूड़ेगा, 400 plus 40, 440, IP adder 40 byte, actually IP adder 20 byte से 60 byte vary कर सकता है, but multiple of 4 में रहेगा, got the point, now 40 byte का है, MTU is 200 byte, तो जब आप इसे solve करेंगे, तो कैसे समझेंगे, सुनना, your MTU is 200, और आपका अब डेटा कितना है, 40, sorry, 4, 4, 0 and 40, it is an IP header, और यह आपका डेटा, बस समझ मैं, अगर मैं डेटाग्राम length की बात करूँ, तो यह डेटाग्राम length है, clear, डेटाग्राम length में दोनों चीज़े होती है, डेटा भी होता है, और IP header भी होता है, now, अब सुनना, 440 IP layer के लिए डेटा है, उस 440 में TCP header है, हमें उससे कोई लेना देना नहीं, now, जब 200 से जाएगा 40 गया, 160, 160, 160, 320, and 440 से 320 गया तो 120, यह 3 fragments बने, MF की बात करूँ तो, 1, 1, 0, offset की बात करूँ तो, अच्छी बात यह है कि 8 से divisible आ गया, now, 0, 20, and 40, क्यों, क्योंकि 160 bytes ahead है, इसके, तो, 160 divided by 1, और 320 bytes तो, 140, अगर कितने fragments, 3, now, overhead, IP header की overhead, एक package जाता, तो 40 bytes IP header जाता, तीन fragments जा रहे हैं, तो 40, 40, 40, 30, 3, और overhead कितनी 80 bytes की, clear, extra, due to fragmentation, clear, now, अब एक और concept में आपको थोड़ा सा समझा रहा हूँ, वो ध्यान दीजेगा, सुनना, उसका meaning क्या है, अगर मैं आपको बोलू, इस network में security के लिए 10 bit का header है, एक 10 bit header है, जो जूड़ता है, तो उस case में ये एक नया concept है, जैसा आप कह सकते हैं, कि एक bus से आप travel कर रहे हैं, कोई national, आप किसी city में कहीं travel कर रहे हैं bus से, आपको आप पता चली कि bus आगे नहीं जा सकती, आप सब को four wheelers में shift कर दिया गया है, जब four wheeler में shift किया, तो bus में एक ही driver था, अब हर four wheeler में एक एक driver होगा, तो जितनी occupancy है, उस four wheeler की वो है, clear, अब आप four wheeler में चले गए, for example, वो सारे four wheelers कैसे थे, eight seater, seven seater वे से, तो आप adjust हो गए, सब चले गए, now, अब ऐसा case आया, कि आप एक forest से निकलने वाले हो, आपको forest के through निकलना है, तो security point of view से, एक gunman हर four wheeler में बेठेगा, तो फिर हमने उन four wheelers में फिर fragmentation किया, और वो gunman हमने बिठाया, along with driver, driver is our IP overhead, और जो gunman है, वो network का overhead है, clear, जैसे हम forest से निकलेंगे बाहर, वो gunman हमारी car से उतर जाए, बत समझ महीं, तो अब मैं ये जो division है, वो normal रहा, अब मैं जो कर रहा हूँ वो ध्यान दीजेगा, सुनना, अब मैं क्या कर रहा हूँ, 40 गया किसका, header का, 10 गया किसका, इसका, 150, 150, 150, 150, 300, and 140, 150 is divisible by, 8, not at all, तो 150 से जस नीचे कौन सी value है, जो 8 से divisible है, नौ, 150, that is, 8, 1, 7, 0, that is, 64, तो 6 बचा, तो ये अपना आया, 144, 144, 144, 144, 6, 6, 12, तो 152, clear, now, अब 152 आगया, सबसे खतरनाख चीज़ देखो, 152 आगया, तो 152 भी नहीं रह सकता है, तो ये भी बेचारा डिवाइड होगा, 144, 144, 144, ये 144 से कितना आगया, 8, तो इसके डिविजन कितने हुए, 144, 144, 144, और 8, आप इन सब का सम करेंगे, तो 440 आजाएगा, now, अब इस केस में फ्रेग्मेंट कितने हो गए, 4 हो गए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, अगर मैं एक फ्रेग्मेंट की बात करूँगा, तो फ्रेग्मेंट के सदीके का, 144, 40 बाइट IP header, और 10 बाइट ये, जैसे आप इस नेटवर्क से गुजरेंगे, निकल जाएंगे, 10 हट जाएगा, लेकिन रियसेंब्लिंग कहां होगी, Receiver end, clear, तो ये एक और पॉइंट है, जो यहाँ पे आपको पता होनी चाहिए, Is there any doubt?